हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है। स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ कच्चे केले के पराठे की रेसिपी। बहुत टेस्टी ये पराठा बनता है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा ये रेसिपी। तो चलिए हम बनाते हैं कच्चे केले के पराठे। सबसे पहले हम यहाँ पे तीन कच्चा केला लिए हैं, इसे बीच से कट करके एक प्रेशर कुकर में डाले हैं। हमें इसे उबालना है। हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, बस इसे बंद करके दो सीटी लगाएंगे, एक सीटी हाई फ्लेम पे और एक लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे हम इसे उबाल लिए हैं। इसमें दो सीटी हम लगाए थे और इसका प्रेशर हम खुद से निकलने दिए हैं। अब ये केला अच्छे से उबल गया है। सबसे पहले हम इसे पानी से अलग कर लेंगे। तो पहले हम केला को बाहर निकाल लेते हैं। हल्का सा ये ठंडा हो जाए तो हम इसका छिलका हटाएंगे। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा ठंडा हुआ है, पूरी तरह से ठंडा नहीं कीजिएगा, नहीं तो केला अच्छे से मैश नहीं होता है, गुठली जैसा बनने लगता है। तो अब हम इसे मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर हाथ से भी मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे केला को हम अच्छे से मैश कर लिए हैं। अब गैस ऑन करके हम एक पैन चढ़ाए हैं। पैन में डाले हैं सरसों तेल, आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच अजवाइन को हम क्रश करके डाल लेंगे और आधे चम्मच हम इसमें हींग डालेंगे। दोनों को थोड़ी देर भून लेंगे, हल्का सा हम इसे भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। अदरक लहसुन को हम कद्दूकस कर लिए हैं और हरी मिर्ची और प्याज ये दोनों को हम महीन चॉप कर लिए हैं। मिर्ची आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा मिर्ची लिए हैं क्योंकि ये मिर्ची तीखा नहीं है। अब ये तीनों को हम पहले डाल लेंगे और थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को हम थोड़ी देर भून लेंगे। अब इसमें हम प्याज डाल लेते हैं। हम यहाँ पे अदरक लहसुन भी थोड़ा ज़्यादा डाले हैं, इससे पराठे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप खाते हैं तो थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा डालिएगा। तो इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक हम इसे भूनेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम गैस को बिल्कुल सिम कर देंगे और इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो गैस को हम बिल्कुल कम कर दिए हैं और इसमें डालेंगे सबसे पहले हल्दी पाउडर। तो एक चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर।
या अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हम नमक भी डाल लेंगे टेस्ट के अनुसार। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और बिल्कुल थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। पंद्रह से बीस सेकेंड के लिए बस हमें इसे भूनना है। सूखे मसाले को ज़्यादा देर भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसमें हम ये डाल लेंगे केला जो मैश करके रखे हुए हैं। तो पूरे केला को हम इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छे से पहले हम इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद थोड़ी देर हम इसे भूनेंगे। तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से मसाले में मिक्स कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसे थोड़ी देर दो से ढाई मिनट तक हम इसे भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केला अच्छे से ड्राई हो गया है और ये अच्छे से भुना गया है। हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसमें मिलाएंगे कटे हुए धनिया का पत्ता। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। यहाँ पे हम पंद्रह मिनट पहले आटा गूँथ के रख लिए थे सेट होने के लिए, तो आटा हमारा अच्छे से सेट हो गया है। ये प्लेन आटा है, हम इसमें कुछ भी नहीं डाले थे। प्लेन आटा गूँथ के हम पंद्रह मिनट पहले छोड़ दिए थे, तो आटा अच्छे से सेट हो चुका है। हम इसे एक बार मिला लेंगे। इसके बाद आप अपने पसंद से जैसा भी पराठा बनाना चाहते हैं, बड़ा छोटा, उस हिसाब से एक लोई कट कर लीजिए। इसे दोनों हाथों की सहायता से हम प्लेन कर लिए हैं और यहाँ पे सूखा आटा लिए हुए थे हम। सूखा आटा में हम इसे लपेट के कुएं जैसा बना लेंगे। आप देख सकते हैं कैसे। अब इसमें हम डालेंगे स्टफिंग, जो कच्चे केले का स्टफिंग बना के हम रखे थे ना, वो इसमें हम डाल लेंगे। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, इसको बेलने में आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी। तो स्टफिंग हम इसमें डाल लिए हैं। अब इसे हम बंद कर लेंगे। फिर इसे हम सूखे आटे में लपेटेंगे फिर से एक बार, और पहले हम इसे हाथ से थोड़ा बड़ा कर लेंगे, इसके बाद हम इसे बेलेंगे। तो आप देख सकते हैं हम इसे थोड़ा सा बड़ा कर लिए हैं, पहले हाथ से फैला लिए हैं। इसके बाद इसमें हम सूखा आटा लगा के, अगर चिपक रहा है ना तो थोड़ा सा सूखा आटा डाल दीजिए और फिर इसे आप बेल लीजिए। तो एक पराठा हम बेल लिए हैं, एक और हम बेल लेते हैं, बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम कुएं जैसा बना लिए थे एक लोई लेके। अब हम ये स्टफिंग को हाथ में लेके एक बॉल जैसा बना लेंगे, छोटा सा बॉल जैसा बना के इसके बाद इसमें हम डाल के इसे बंद कर लेंगे। ऐसे ज़्यादा आसान होता है। तो आप पहले ये स्टफिंग का एक छोटा सा बॉल बना लीजिए, उसके बाद स्टफ करेंगे ना तो ज़्यादा आसान होगा। इसे भी हम थोड़ा हाथ से फैला लेंगे, इसके बाद हम इसे बेल लेंगे सेम प्रोसेस से।
तो जैसा भी पराठा आप बनाना चाहते हैं, बड़ा छोटा, आप अपने पसंद से इसे बेल लीजिए। तो यहाँ पे दो पराठे को हम बेल लिए हैं। अब हम इसे सेक लेते हैं। गैस पे हम तावा चढ़ाए हुए हैं, तावा हमारा गर्म हो गया है, तो इसमें हम पराठे डाल देंगे। तो हम पराठे डाल देते हैं। पराठे डालने के बाद इसके ऊपर का कलर चेंज हो जाएगा, तो हम इसे पलट लेंगे। और अब इसके ऊपर आप घी, तेल जो भी पसंद करते हैं वो डाल लीजिए। इसे अच्छे से फैला के पलट के इसे अच्छे से हमें सेकना है। हल्का हल्का सा आप इसे प्रेस करेंगे ना तो बहुत अच्छा ये पराठा क्रिस्पी हो जाएगा। तो दोनों साइड से हम इसे हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कैसे कच्चे केले के पराठे बहुत टेस्टी बनते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मेरा एक पराठा बन गया है, आप देख सकते हैं। हम इसे निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से बाकी सारे पराठे हम सेक लेंगे। कच्चे केले के पराठे आप अपने मनपसंद चटनी, दही, अचार, बटर किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सबके साथ बहुत टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में।